कि इस वीडियों बात करेंगे कि रेगुलर इंटरनेशनल फ्राइट जो सस्पेंड है तीस नवेंबर तक तो क्या वह तीस नवेंबर के बाद ओपन हो जाएगा क्या उसके उपर जो लगड़न लगा हुआ है क्या लगड़न खुल जाएगा और इस वीडियों में आपको बत करते हैं रेगुलर इंटरनेशनल फ्राइट के बारे में एक लेटेस्ट अबडेट निकल किया रहा है जो कि आपको बताने वादा हुँ तो दिखिए बहुत लोग के बाद जो है ओपन हो जाएगा हो जाएगा बहुत लोगों का सवाल था कि हो जाएगा लेकिन दोस्तों पर जो है आज डीजी सीय ने तूट करके सब लोगों को बता दिया 26 26 तारीक गरमा मेंने 2020 को यहां पर देख सकते हैं लिखा है ट्रेवल एंड वीजा रिस्ट्रेक्शन रिलेटिक कोविड 90 के वजह से जो है यह सब चीज बंद रहेगा यहां पर लिखा गया है कि 31 दिसम् सब लोगों को कह रहेंगे और बंदे महरत मिशन जो चल रहा था वह भी चलते रहेंगे सिर्फ और सिर्फ यह गोलर इंटरनेशनल फ्लाइट 31 दिसम्बर तक सस्पेंड रहने वाला है ठीक है दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि एर इंडिया भी क्या अपडेट दे रहा ह इंडिया से सव इरब के लिए इंटेर्णनल फ्लाइट के बारे में तो तो ट्विटर पर यहीं चल रहा है एर इंडिया सब लोगों को कह रहा है कि रिएट इयर बॉबल और सैंटिक है जो साइन हुआ है एर बस पर जा बारे में 22 कंट्री के लिए इस नहीं जा रहे है और सवादी अरब या जो है दोस्तों रिमोज रहा है अगर आप पूछेंगे हैं अगर आप पूछेंगे कि सभी यहहीं जवाब दे रहा है दोस्तों यह जब आप दे रहा है कि बाइस कंट्री के लिए चालू है अगर आपको जाना है तो अभी सॉदी कोवर्णेट के तरफ से यह बैंट लगाए तो नहीं हटाया है इन दोस्तों यहां पर जो है इंडियन अग्सप्रेस का एक ट्विट आया है आप यहां पर पर सब्सक्राइब के लिए कि संभावना है और फ्लाइट शूरू होने की संभावना यहां पर इंडियन अग्सप्रेस ट्विट करके अपने अख़बार में छापा जो कि पचीस नौवेंबर को दो जाया था और यहां पर दोस्तों आप पर सकते हैं इंडियन सब्सक्राइब करके बताया था कि इंडिया सब्सक्राइब के बारे में और जो बैन लगाए तो अभी तक नहीं हटाया है अभी तक नहीं हटाया है लेकिन देखिए कुछ दिन वेट कर यह हो सकता है तो चालू हो जाएगा